यह मेरा देखने का नहीं है मेरा मीडिया से अनुरोध है कि जाकर पूछे किसानों से जिन से वाइदा किया था कि सौर पे लीटर दूद खरीदेंगे दोर पे किलो गोबर खरीदेंगे महिलाओं के खाते में पंदरा सो रुपर डालेंगे बिजली के बिल बंद हो जाएंगे क्या इसमें से एक भी करंटी पूरी हुई यह उतनी ही फेल हुई जतने कॉंग्रेस पार्टी है क्योंकि 2018 की दी गई मध्या प्रदेश की जनता की गरंटी है तो कॉंग्रेस पूरा नहीं कर पाई अब राहूर गांदी जी क्या चेहरा लेकर आते तो प्रियंका जी को बेजा कि जाओ बैन अब नहीं गरंटी जाके दे आओ पिछली बार काई था सभी किसानों के दस दिन के अंदर करजे माफ करेंगे इनकी सरकार रही करजे माफ नहीं कर पाई इनके ही विधायकोंने विद्रो किया कि मुख्य मंतरी जूट बोलते हैं और उनके साथ नहीं रही इन्होंने युवाउट से का था कि बिरोजगारी भ बार पिछलती हैं लेकिन कैंसल करनी पड़ती हैं इंटरविक्स क्यों कि घोटाला होताई पैपर लीक हो जाते हैं इनी की सरकार के वरिष्ट जी को सडकों पर उतरना पड़ता है अपनी सरकार की भलच लुक्ता चारा के कि खिलाव बीवाओं के साथ किए औराफि Collts of izrich कुछी जितने confident नजर आ रहे हैं तो इस सरकार आगे से कोई करजा नहीं लेगी हिमाचर प्रदेश का करजा भी कम करेगी अगले पांच वर्षों में करजा मुक्त करेगी और मेरी बेहनों के खाते में जो प्रदेश वासियों को कहा था पंदरा सो रपे ब्याज समेथ पिछल हमीने बी चुके हैं अब तो हनीमिन पूर्यड भी उपर हो गया भाई